Welcome back in YouTube channel Niku Choudhary. मैं हूं नताशा। हम बात करने जा रहे हैं आज विवेक और Khushi के बारे में। उनको जो कमेंट सेक्शन है ना, जो इंस्टाग्राम का कमेंट सेक्शन है, उस पर गंदगी हद से ज़्यादा बढ़ चुकी है, रुकने का नाम नहीं ले रही है। और एक चीज़ मैं आज कंफर्म कर दूं, ये बात कंफर्म है और ये बात रियल है कि इन दोनों की तलाक की खबरें जो आ रही है उनमें सच्चाई है। बट उनमें सच्चाई हमको क्यों लगती है या फिर हमें क्यों पता है, ज़्यादा डिटेल में ना जाते हुए मैं आपको सिर्फ इतना बताऊंगी यहाँ पर कि कुछ सबूत आए हैं जो बहुत से लोगों के पास में आए हैं, जिससे ये चीज़ें क्लियर हो रही है कि हाँ इस तरीके की चीज़ें हैं। दूसरी बात यह है कि जो नेगेटिविटी इनके कमेंट सेक्शन पर आ रही है, दोनों में से कोई ही इसका रिप्लाई नहीं दे रहा है। ये भी एक बहुत बड़ा क्लू है कि भाई इन दोनों के बीच में ज़रूर कुछ पंगा है, क्योंकि जहाँ पर ये चीज़ें होती है एक दूसरे के बीच में मन मुटाव आता है, जब भी लोग एक दूसरे के लिए कमेंट जो इस तरीके के हैं वो रखते हैं, वरना तो रिमूव कर देते हैं या रिप्लाई देते हैं, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है। अब हम that glam couple की बात करें, उनके भी फिलहाल अलग होने की जो खबरें हैं वो आ रही हैं। दोनों ही शांत है, दोनों अपना अपना अलग हैं। जहाँ ऋषि एक तरफ अपने परिवार वालों से भी थोड़ा अलग रह कर रह रहे हैं, वहीं पर the glam couple जो है उन्होंने अपना कमेंट सेक्शन जो इंस्टाग्राम का है वो बंद कर दिया है, क्योंकि उनके पास में काफ़ी सारे कमेंट्स ऐसे आ रहे थे, परेशान कर रहे थे, तो उन्होंने वो कमेंट सेक्शन बंद कर दिया जिससे कि हेट ना मिले। तो इस तरीके का फैसला अगर विवेक और Khushi लेते तो फिर भी ये उम्मीद लगता कि नहीं सब कुछ सही हो जाएगा, ऐसा नहीं है। बट अभी चीज़ें बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है। एक चीज़ बार बार कही जा रही थी कि Khushi का जो फ़ोन है वो विवेक ने छीन लिया, विवेक ने Khushi का फ़ोन छीन लिया। उस चीज़ को ठीक है हमने भी कहा, ये चीज़ें हमें भी बताई गई, पर्सनली भी बताई गई कि हाँ फ़ोन छीन लिया है। फिर उसके बाद में एक ऑडियो जो कॉल है वो लीक होती है जिसमें Khushi से बात कर रही हैं, वो भी हमने मान लिया कि भाई किसी और के फ़ोन से या नया फ़ोन लेके बात कर रही होंगी तो कॉल रिकॉर्डिंग होंगी। लेकिन उसके साथ में एक और मैं बात बता देती हूँ जो कि काफ़ी ज़्यादा पर्सनल है, जिसका प्लीज़ आप लोग प्रूफ ना मांगेगा, कि विवेक की कुछ फ़ोटोज़ भी लीक हुई है किसी लड़की के साथ में, और कुछ भी वीडियोज़ भी लीक हुई है, और सच में लोगों के पास में ये पहुंची हैं, ये पहुंची हैं लोगों के पास में। तो वो ऑडियो अगर Khushi का फ़ोन जो है वो रख लिया था उन्होंने, तो ये ऑडियो और ये जो वीडियो है, ये मतलब ऑडियो तो समझ गए, वीडियो और जो फोटो है वो किस तरीके से लीक हुए, वो कहाँ से लीक हो रहे हैं, फिर क्या इनके बीच में कोई और तीसरा आग लगा रहा है जिनके बीच पास ये सबूत है, या फिर क्या सच्चाई है? अब तक ये चीज़ें समझ में नहीं आ रहा कि आखिर Khushi के फ़ोन की जो सच्चाई है वो क्या है। लेकिन इतना ज़रूर है कि कुछ तो गड़बड़ इसमें ज़रूर है। अब हम आते हैं थोड़े इनके कमेंट सेक्शन पे। किसी भाई साहब ने वहाँ पर कमेंट किया, जो विवेक हैं उनके वहाँ पर कमेंट किया। मैं आपको ये कहती हूँ कि आपको शर्म आनी चाहिए। आप किसी से नफरत करते हैं, किसी से प्यार करते हैं, एक डिफरेंट चीज़ है, बट आप किसी के घर के बेटे के लिए, किसी के बच्चे के लिए और किसी इंसान के लिए बात बोल रहे हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा शर्मिंदगी की है। अगर एक्चुअली में ये चीज़ें होती है तब भी इंसान मुंह से नहीं बोलता, बट फिर भी इन लोगों को चैन नहीं है। सुसाइड आप समझ गए होंगे, कर लिया है विवेक ने कल रात में। न्यूज़ आ रही है, किसी ने देखी कि नहीं? फिर किसी ने वहां पे रिप्लाई किया, आपको कैसे पता? तो ये बोलते हैं आज तक न्यूज़ पर आ रही है, फांसी लगा ली डैश ने अपने बेटे के साथ। मतलब ना सिर्फ उनको बल्कि छोटे बच्चे को भी घसीट रहे हैं। आपको सच में शर्म आनी चाहिए। ऐसे लोगों का क्या ही करें। आज तक में हमें तो कोई न्यूज़ नहीं दिखाई दी। आप ऑडियंस हैं, आप जो व्यूवर्स हैं, आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्या है, आपने ऐसी कोई न्यूज़ सुनी है? लेकिन इस तरीके के लोगों को जो इस तरीके के कमेंट्स कर रहे हैं उनको हम क्या बोले इसके साथ में। और ये जब मैंने स्क्रीनशॉट लिया था कुछ घंटे पहले, उससे सोलह घंटे पहले का है। लिंक या टाइम बताओ भाई ज़रा, तो ये किसी ने कमेंट किया है। पहले तो मैं बता दूं जो ये न्यूज़ आ रही है ना, जो बोली ये बिल्कुल फेक है, ऐसा कुछ भी नहीं है। इंक्लूडिंग जो जितने ये पड़ोसी बन के आ रहे हैं, कभी रिश्तेदार बन के आ रहे हैं, इनमें भी अभी कोई सच्चाई नज़र नहीं आ रही है। सिर्फ क्या हो रहा है कि कुछ सबूत कुछ लोगों तक पहुंचाए गए हैं, उन लोगों से ये चीज़ें बुलवाई गई है, दोनों तरफ नेगेटिविटी क्रिएट की गई है। और हम ये नहीं कहेंगे कि ये विवेक और Khushi के द्वारा ही हुई है, या तो इनके बीच में कोई आग लगा रहा है जिसको पता है कि इनको अलग करना है, किस तरीके से अलग करना है वो चीज़ें, या ये खुद कर रहे हैं, इस बात का भी कोई सबूत नहीं है। लेकिन ये चीज़ें जो इस तरीके के कमेंट्स आ रहे हैं, इस तरीके की चीज़ें आ रही है, उनको कहाँ तक रोका जाए। आप ना तो विवेक Khushi को दोनों को बोल रहे हो, ना तो आपकी इज्जत पर इतने एलिगेशन लगे आप तब अपने लिए बोले, ना आपके लिए बच्चों के लिए आपके माँ बाप के लिए इतना गंदा बोला गया, ना आप तब आपने अपने लिए आवाज़ उठाई। और जब मरने तक की इंक्लूडिंग इस चीज़ पर तो मैं Khushi को भी कहूँगी कि अगर आप ये वीडियो देख रही हैं, अगर आप वो कमेंट सेक्शन देख रही है, तो आपको विवेक से प्रॉब्लम है, बट आपका पति अभी भी वो है। दूसरा चलिए ठीक है, आपके बीच में इतनी नफरत आ गई, लेकिन आपके बच्चे के लिए भी एक बात बोली जा रही है, तो आप लोग कब तक चुप रहेंगे? सिर्फ इस वजह से कि आपको साथ में लाइफ में कुछ हो गया है, कुछ चीज़ें हो रही है, आप क्या इतना भी, क्या अपने बच्चे के लिए भी इतना नहीं लड़ेंगे लोगों से? क्या इनका भी रिप्लाई नहीं देंगे? और सोलह घंटे पहले की ये वीडियो जो थी, स्क्रीनशॉट था, तो क्या सोलह घंटे से किसी ने अपना चेक ही नहीं किया कि उनके पास क्या कमेंट आ रहे हैं, उनको क्या रखना चाहिए क्या नहीं रखना चाहिए?
अब आप खुद अपना साथ नहीं दे रहे हैं तो पब्लिक या जो रिएक्शन चैनल वाले हैं, क्योंकि रिएक्शन चैनल वालों की इमेज ऐसी कर दी गई है, अरे ये तो घर तोड़ते हैं, अरे ये तो ये करते हैं, लेकिन किसी को ये दिखाई नहीं देता कि रिएक्शन चैनल वाले हमेशा उस इंसान के साथ में भी खड़े होते हैं जिसको एक्चुअली में लाइफ में प्रॉब्लम हो रही है, जिसको सोशल मीडिया से टॉर्चर करा जा रहा है, जिसको गंदे कमेंट्स आ रहे हैं, वो परेशान है, उन लोगों को भी सपोर्ट करते हैं। वहीं पे विवेक और Khushi यहाँ पर नहीं है, सोशल मीडिया पर नहीं है, लेकिन फिर भी उनको सपोर्ट कर रहे हैं, फिर भी चीज़ों को बता रहे हैं, क्योंकि उनकी पब्लिक परेशान है जिससे बता रहे हैं, लेकिन उनको सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि उनके लिए इतने गंदे कमेंट्स आ रहे हैं, इतनी गंदी चीज़ें हो रही है। लेकिन कब तक लोग आपको, आपके जो इतने फैन फॉलोइंग है, आपके जो इतने फैन पेजेस है, वो कब तक आपको सपोर्ट करेंगे जब आप अपने लिए खुद आवाज़ नहीं उठा रहे। आपको सबको घसीट लिया, आपके परिवार वालों को घसीट लिया, आपको घसीट लिया, आपके बच्चे तक को घसीट लिया, लेकिन आप कब तक चुप रहेंगे समझ में नहीं आ रहा है, कब वापसी आएगी। एक चीज़ और बताई गई थी यहाँ पे कि विवेक Khushi का जो चैनल है वो भी डिलीट कर दिया गया है। तो मैंने उस वक्त वो चीज़ नहीं देखी थी, लेकिन मैं अभी उसको चेक करके देखती हूँ कि ऐसा है क्या या नहीं है। देखिए सर्च में उनका चैनल अभी नहीं आ रहा है। सर्च में अगर मैं देखूँ तो वीडियोज़ आ रही हैं उनके चैनल से रिलेटेड। अगर मैं सिर्फ चैनल करके यहाँ पे चेक करती हूँ तो हाँ, विवेक Khushi का चैनल नहीं आ रहा है, विवेक Khushi का चैनल नहीं आ रहा है। तो ये बड़ी चीज़ है कि क्या उन्होंने अपना चैनल तक भी डिलीट कर दिया है, क्योंकि चैनल डिलीट तभी करेंगे या तो केस वगैरह की कुछ बातें चल रही है जिसमें काफ़ी सारे सबूत चैनल से मिल सकते थे, जिसके बाद में चैनल ही रिमूव कर दिया गया है, जिसके पास अथॉरिटी होगी, और अथॉरिटी ये कही जा रही है कि विवेक के पास होगी, उसमें प्रूफ बहुत सारे मिल सकते थे, उसको चैनल को डिलीट कर दिया गया है। तो क्या सच में ऐसा है कि ये दोनों अब बोलेंगे ही नहीं और पब्लिक ऐसे परेशान होती रहेगी? लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता, क्योंकि ये लोग हैं इन्फ्लुएंसर, बोलेंगे ज़रूर। जब इनका सब कुछ फिनिश हो जाएगा ना तो ये लोग बोलेंगे और उसके बाद शायद गंदगी भी कर सकते हैं, लेकिन देखना ये होगा कि होगा क्या। चलिए हम करते हैं वीडियो को एंड, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.